Dolly Sharma ji, आपकी साथ रही है, साथी पार्टी रही है तृणमूल Congress, पर अब जब सुप्रीम कोर्ट पुलिस से सवाल पूछती है, मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, स्वास्थ्य मंत्री ममता बनर्जी, गृह मंत्री ममता बनर्जी, तो अब किसकी जवाबदेही बनती है?
जी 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 जी। देखिए, मेरा मानना है सीधी और साफ बात, महिला सुरक्षा का मामला ये चाहे ये किसी दल को तक नहीं सीमित करना चाहिए। आप सड़क पर आप कभी बीजेपी बनकर लड़ते रहे, कभी Congress बनकर लड़ते रहे, कभी तृणमूल Congress बनकर लड़ते रहे, लेकिन आधी आबादी बनकर कब लड़ेंगे? आधी आबादी का मुद्दा, ये मुद्दा कब बनेगा? ये आधी आबादी का मुद्दा होना चाहिए जिसके अंदर महिला सुरक्षा चाहे किसी भी प्रदेश में, चाहे बंगाल में आज हो रही हो, उत्तराखंड में अंकिता भंडारी की रही हो, उत्तराखंड में अभी नर्स का रेप हुआ है, चाहे प्रयागराज में हो, चाहे मुरादाबाद में हो, जो 3 दिन से हम लगातार देख रहे हैं हर प्रदेश में, जब तक आप महिला सुरक्षा को आधी आबादी का मुद्दा बनाकर एक तरीके से, एक चश्मे से देखकर केंद्र सरकारें और राज्य सरकारें उस पर जीरो टॉलरेंस की नीतियां या ऐसी चीजें नहीं लाएंगी जैसे बंगाल के केस में ही जब ये पता हो गया, जब मुलजिम ने ये कबूल कर लिया कि हाँ उसने किया है, तो अब किस चीज की देरी है? हम कब नजीर पेश करेंगे कि ये नजीर पेश हो कि आने वाले लोग जो ये सोच भी रहे हो करने का, वो थर थर कांपे, उनकी हिम्मत ना पड़े किसी लड़की की तरफ आंख उठाकर देखने की।
ये सब कुछ होना चाहिए, पर आपको लगता है कि ममता बनर्जी सरकार की कमियां हैं इसमें?
ये नजीर तो किसी ना किसी को पेश करनी पड़ेगी ना। और मुझे लगता है केंद्र सरकार और राज्य सरकारों,
इस पूरे प्रकरण में ममता बनर्जी की सरकार और पुलिस की कमियां हैं कि नहीं?
देखिए
क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर कहा है कि कमियां हैं।
देखिए देखिए, एफआईआर में देरी होना बिल्कुल कमी है, वो नहीं होना चाहिए। तुरंत लड़कियों, जहां कहीं भी लड़कियों के साथ ऐसे मामले आते हैं वहां एफआईआर तुरंत होना चाहिए। आप किस चीज का इंतजार कर रहे हैं?
तो क्या ममता बनर्जी को नैतिक जिम्मेदारी लेनी चाहिए?
अब मैं यही आपको कह रही हूं कि जब
अगर एक महिला का बलात्कार और हत्या होती है, एफआईआर नहीं किया जाता है, प्रिंसिपल पर ममता दिखाई जाती है, तो क्या सरकार और मुख्यमंत्री की नैतिक जिम्मेदारी बनती है?
गुनेगार ने, पद्मजा जी मैं एक बात कहना चाहती हूं, जब आप मणिपुर में ऐसा केस हुआ कि नंगा महिला को सड़क पर नचाया गया और वहां के मुख्यमंत्री कहते हैं कि ये एक थोड़ी, यहां तो सैकड़ों केस हो चुके हैं, हमने लगातार इस्तीफे मांगे लेकिन वहां कोई हलचल नहीं हुई, प्रधानमंत्री कहीं नहीं गए, आज तक नहीं गए, आज तक नहीं गए।
आपने इस्तीफा मांगा, आपने इस्तीफा मांगा, आपकी पार्टी ने इस्तीफा मांगा, आपने इसे सामाजिक समस्या नहीं बताया, मणिपुर को आपने सामाजिक समस्या नहीं बताया, आपने बोला बीरेन्द्र सिंह को इस्तीफा देना चाहिए।
लेकिन एक देखिए, ये सामाजिक समस्या हर जगह है, देखिए ये हर जगह है, हर प्रदेश में है।
क्या उसी पैमाने से आप ममता बनर्जी का भी इस्तीफा मांगेंगी?
यहां पर मैं सीधी और साफ बात कह रही हूं, कहीं पर भी महिलाओं के साथ अगर ये अपराध होता है तो गलत है, होना नहीं चाहिए, इसकी नैतिक जिम्मेदारी लेनी चाहिए और अपराधी को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए।
किसको?
यहां वकीलों की जिरह होगी, वकीलों की जिरह होगी, ये होगा वो होगा, लेकिन जब पता लग गया अपराधी ने गुनाह कबूल कर लिया तो अब किस चीज का इंतजार है?
बिल्कुल, किस चीज का इंतजार है?
चढ़ाइए फांसी पर, कर दीजिए, पूरे देश में ये मैसेज दीजिए कि अगर महिलाओं के साथ अपराध होगा तो कोई भी बर्दाश्त नहीं करेगा।
ये आपने बहुत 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 अहम सवाल पूछा, बहुत अहम सवाल पूछा, क्योंकि लोग इस बात का भी इंतजार कर रहे थे, इस बात का भी इंतजार कर रहे थे कि आपके पार्टी का शीर्ष नेतृत्व इस पर कोई बयान देगा। आज राहुल गांधी जी उत्तर प्रदेश में थे, उनसे पूछा गया सर जो कलकत्ता में हुआ है उस पर कुछ बोलेंगे? सुनिए उन्होंने क्या कहा।
मैं यहाँ इस मामले में आया हूँ। मैं जानता हूँ कि आप इस मामले को उठवाना नहीं चाहते हो, आप डिस्ट्रैक्ट कराना चाहते हो, क्योंकि आप दलितों की बात नहीं रखना चाहते हो। सही, आप दलितों की बात नहीं रखना चाहते हो और मैं यहाँ दलितों की रक्षा करने आया हूँ, उनकी बात उठाने आया हूँ, इसलिए मैं डिस्ट्रैक्शन अलाउ नहीं करूंगा। मैं कलकत्ता केस पे आगे आने वाले समय में बोलूंगा।
डॉली जी, क्या एक लड़की की बलात्कार और हत्या की बात करना ध्यान भटकाना है, डाइवर्जन है?
जी
इंतजार किसका है? आपने बोला ना किसका इंतजार है, तो किसका इंतजार है बोलिए ना।
देखिए, ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है कि राहुल गांधी बोले नहीं है, जैसे प्रधानमंत्री मणिपुर पर मां नहीं बोले, ऐसा तो नहीं है कि राहुल गांधी खड़े होकर बोला नहीं। उन्होंने कहा सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए, महिलाओं के साथ ये अपराध बंद होने चाहिए।
हम्म
मैं खुद यहां पर कह रही हूं कि नजीर पेश करिए आप लगातार, लेकिन आप एक केस को उठाएंगे, बाकी केस को दरकिनार करेंगे। अरे चाहे कलकत्ता हो, चाहे उत्तराखंड हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे मणिपुर हो, चाहे बंगाल हो, राजस्थान हो, पूरे देश में कहीं भी ये मसले हो, क्योंकि एक महिला के साथ ये होना पूरे देश की महिलाओं की इज्जत को हिलाना है।
हम्म हम्म
कहीं पर भी हो, वो मुद्दे पर वहीं के वहीं ऐसी नीतियां आनी चाहिए कि महिलाओं, ये मैंने आपको कहा ना, आधी आबादी के मुद्दे को पार्टियों से जोड़कर नहीं, महिलाओं के मुद्दे को देखकर हमें देखना पड़ेगा। जब तक हम इन्हें पार्टियों में बांटेंगे, बंगाल का रेप ममता बनर्जी की सरकार, उत्तराखंड के रेप को आप दरकिनार करेंगे, अभी यहाँ पर बैठकर उत्तराखंड पे नहीं बोला जाएगा, किसी और प्रदेश पर नहीं बोला जाएगा।
काश की ये भावना हर वक्त रहती। पर हर्षवर्धन जी, राजनीति भी बहुत अजीब सी चीज है।
अरे सुरक्षा कब बनेगा ये मुद्दा?
नहीं नहीं, सब पर बोलना चाहिए, सब पर बोलना चाहिए। और आप तो उत्तराखंड की बात कर रही हैं, बदलापुर पर भी सवाल होना चाहिए, महाराष्ट्र पर भी सवाल होना चाहिए, थाने पर भी सवाल होना चाहिए।
सब पर बोलना चाहिए, सबको उतनी ही सजा मिलनी चाहिए, फांसी पर टांगना चाहिए।
अगर 3 साल की 4 साल की मासूम बच्चियों के साथ यह अपराध होता है, उस पर भी सवाल पूछा जाना चाहिए एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस की सरकार से।
अरे बिहार में देखिए, अभी लड़की को काट कर, लड़की के साथ बलात्कार हुआ, छोटी बच्ची के साथ काट कर नदी में बहा दिया।
बिल्कुल सवाल पूछना चाहिए, पर उसी तरीके के कड़े सवाल जैसे हम पूछ रहे हैं महाराष्ट्र पे, Congress को भी पूछना चाहिए। और इसीलिए बार बार ये सवाल राजनीतिक पार्टियों से की जाते हैं। डॉली जी, हर्षवर्धन जी, बड़ी अजीब चीज होती है राजनीति।